बहुत बहुत स्वागत है बच्चों आप सभी का आज की इस वीडियो में। और आज की ये वीडियो क्लास 11th के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि बच्चों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class 11th का आपका जो history का सब्जेक्ट है, यानी कि इतिहास का, इसके बारे में, ठीक है। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि आने वाले एक दो दिन में ही, यानी कि 26 फेब को मॉर्निंग शिफ्ट के बच्चों का और उसके अगले ही दिन 27 फेब को इवनिंग शिफ्ट के बच्चों का आपका जो history का एनुअल का एग्जाम है, यानी कि history का आपका जो फाइनल का एग्जाम है, ये होने वाला है, ठीक है। और इसकी तैयारी के लिए आपके पास में अब बिल्कुल भी समय नहीं है, इसीलिए बच्चों आपकी इस कम टाइम की शॉर्टेज को देखते हुए, कम टाइम में आपकी अच्छी तैयारी हो, प्रिपरेशन भी आपकी इंक्रीज हो, साथ ही साथ आपका रिवीजन भी होता चला जाए, इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक और most important sample question paper के बारे में, जिसके सारे के सारे क्वेश्चन को बहुत अच्छे से बच्चों इस वीडियो में हम सॉल्व करके समझेंगे, ठीक है। और इस वीडियो से पहले पहले ऑलरेडी हमने आपको एक नहीं दो नहीं पूरे के पूरे चार सैंपल क्वेश्चन पेपर, जी हाँ बच्चों, चार पेपर सॉल्व करके समझा दिए हैं, ठीक है। तो ये जो वीडियो है ये इसी चौथे sample paper के पार्ट नंबर 2 की वीडियो रहने वाले, ठीक है। जिस भी बच्चे ने इस पेपर के पार्ट 1 की वीडियो नहीं देखी है जरूर देखना, बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी आपको मैं बताऊंगा क्यों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो शुरुआत करें बिना टाइम वेस्ट करते हुए। देखिए सबसे पहले पेपर के पैटर्न की बात करेंगे, क्योंकि कुछ नए बच्चे पेपर देखने के लिए आए होंगे तो हो सकता है उनके सामने यही वीडियो आ गई हो तो उन्हें नहीं पता होगा, इसीलिए आपको पता है तो 2 मिनट का स्किप कर लो, जहाँ से आपको मैं सेक्शन आपका डी समझाऊंगा, सॉरी सी समझाऊंगा बेसिकली। तो पैटर्न को समझने के लिए आपको जो है उसके सामान्य निर्देश पढ़ लेने चाहिए। पेपर के अंदर आपके 5 खंड होंगे, ठीक है, section A B C D और E, and number of question होंगे आपके 34। सेक्शन ए जो है इसमें 1 से 21 ये रहेंगे एक एक अंक के बहुविकल्पीय प्रश्न, यानी कि टोटल आपके आएंगे 21 एमसीक्यूज, ओके। फिर सेक्शन बी आएगा 22 से 27 लघु उत्तरीय प्रश्न, यानी कि 3 नंबर के टोटल 6 क्वेश्चन, ठीक है, जिसमें 2 क्वेश्चन में अथवा मिलेगा। तो इस पेपर का जो हमारा पार्ट 1 का वीडियो था बच्चों, उसमें हमने ए भी समझ लिया है और बी, ये दोनों ही सेक्शन बहुत अच्छे समझ लिए हैं। अब वीडियो नहीं देखे तो देख लेना, क्योंकि 39 मार्क्स की हम तैयारी ऑलरेडी कर चुके हैं। आज हम तैयारी करेंगे सेक्शन सी की, जिसमें 28 से 30 दीर्घोत्तरीय प्रश्न, यानी कि 8 नंबर के 3, अगर अथवा मिला दे तो टोटल 6 क्वेश्चन है, ठीक है। और आज तैयारी करेंगे सेक्शन डी की, 31 से 33 स्रोत आधारित 4 नंबर के 3 क्वेश्चन की, ठीक है। साथ ही आज हम तैयारी करेंगे सेक्शन ए की, यानी कि 34वां मैप जो है आपका 5 नंबर का, इसकी। तो आज part 2 के अंदर 41 मार्क्स की हम तैयारी करेंगे बहुत अच्छे से, okay. So are you ready for that? शुरू किया जाए। बट उससे पहले जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं वो अपने पेपर के पैटर्न को यहाँ से भी देख सकते हैं कि आपका पैटर्न किस हिसाब से रहेगा। पेपर के अंदर 5 सेक्शन और thirty four question. Section A में एक से इक्कीस मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन वन मार्क्स के। सेक्शन बी में बाईस से सत्ताईस शॉर्ट आंसर होंगे आपके थ्री मार्क्स के टोटल सिक्स। फिर सेक्शन सी आ जाता है अट्ठाईस से तीस लॉन्ग क्वेश्चन होंगे आपके एट मार्क्स के टोटल थ्री, अगर अथवा मिला दे तो सिक्स हो जाते हैं, ठीक है, सिक्स नहीं, हाँ। फिर यहाँ पे सेक्शन ई आएगा, चौंतीसवां क्वेश्चन आपका मैप का फाइव मार्क्स का। सर जी डी नहीं बताया आपने, <laughs> डी में आपके चार मार्क्स के तीन क्वेश्चन होंगे, ठीक है, सोर्स बेस्ड ये रहे। चलिए लास्ट वीडियो यानी कि पार्ट वन में देखिए हमने 21 एमसीक्यू डिस्कस किए थे और सारे के सारे एमसीक्यू बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। आप सभी बच्चों ने आंसर भी किया था, एक मैंने क्वेश्चन आपसे पूछा था। फिर यहाँ पे आया था हमारा सेक्शन नंबर बी जिसमें तीन नंबर के हमारे क्वेश्चन थे, तो इसको भी आप सभी बच्चों ने बहुत अच्छे से आंसर किया था, बहुत अच्छा लगा जान के ये सब, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने अगले सेक्शन की तरफ। ओके, तो अगला सेक्शन ये रहा, देखो आज के इस पेपर का जो हमारा सबसे पहला और अगला सेक्शन है सेक्शन नंबर सी, ये यहाँ से शुरू होगा और यहाँ पे हम जो भी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके पेपर के लिए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं, बहुत हो गया। अब क्वेश्चन नंबर 28, देखिए इसमें क्या कहा गया है, नाइट वर्ग के उदय की पृष्ठभूमि समझाइए तथा नाइट्स की विशेषता लिखिए, यानी कि नाइट वर्ग का उदय कैसे हुआ, क्या रीजन रहे और इसकी विशेषताएं। तो आ जाइए ध्यान से समझते हैं। देखिए सबसे पहले बात करते हैं नाइट वर्ग के उदय की। तो हुआ ये था कि लगभग नौवीं शताब्दी के आसपास युद्ध बहुत हुआ करते थे, ठीक है। तो अब राजाओं यानी कि लॉर्ड के पास में ज़्यादा सेना वगैरह थी नहीं, तो इसीलिए एक ऐसे नए वर्ग की आवश्यकता हुई जो कि एक कुशल कुशल घुड़सवार सैनिक हो, ठीक है, एक ऐसा सैनिक वर्ग जो घुड़सवार सैनिक हो कुशल, ठीक है, लॉर्ड के लिए युद्ध कर सके, ठीक है, लॉर्ड के लिए मरने मारने को तैयार हो, ऐसे वर्ग की अवस्था पड़ी, तब जाके इस नाइट वर्ग को बढ़ावा मिला। अब विशेषताएं क्या थी नाइट वर्ग की? तो नाइट वर्ग की विशेषताओं में सबसे पहला पॉइंट ये है कि जो नाइट्स थे ये बहुत ही कुशल घुड़सवार सैनिक थे जो कि लॉर्ड के लिए युद्ध लड़ा करते थे। नाइट्स जो थे वो लॉर्ड से उसी प्रकार से संबंधित थे जिस प्रकार लॉर्ड राजा से। अब ये कैसे थे? तो राजा ने लॉर्ड को भूमि का टुकड़ा दिया हुआ था, ठीक है, कि आप इस भूमि पे, भूमि के मालिक को कर उगाओ इस प्रकार से। तो इसी तरीके से लॉर्ड नाइट से संबंधित थे। लॉर्ड ने नाइट को एक भूमि का भाग दिया हुआ था जिसे बोलते थे फीफ, और उसकी रक्षा करने का वचन दिया था। अब फीफ जो था इसको लॉर्ड जो आ, क्या नाम है, नाइट्स जो थे ये उत्तराधिकारी के रूप में दे सकते थे, ठीक है। और ये जो फीफ है ये लगभग 1000 से 2000 एकड़ या उससे अधिक में फैला हुआ हो सकता था, जिसमें नाइट, उसका पूरा का पूरा परिवार, ठीक है, एक पंचक्की और मदिरा संपीड़क के अतिरिक्त उसके व उसके परिवार के लिए घर, चर्च, उस पर निर्भर व्यक्तियों के सभी की रहने की जो व्यवस्था थी वो इस फीफ पे हुआ करती थी, फीफ के अंदर, इस पूरे के पूरे जमीन के टुकड़े के अंदर, ठीक है। अब इन सभी के बदले ये लॉर्ड करता था, तो इन सभी के बदले नाइट क्या करता था? नाइट कहता था कि हम तुम्हारे लिए लड़ेंगे, युद्ध में मरेंगे, मारेंगे, हम तुम्हें पैसा भी देंगे, यानी कि निश्चित रकम भी देता था, ठीक है, कर के रूप में। अपनी सैन्य योग्यताओं को बनाए रखने के लिए नाइट क्या करते थे, तो नाइट जो थे वो डेली बेसिस पे अपना समय कहाँ बेसिकली कहाँ कैसे बिताते थे, बाड़ बनाने में, घेराबंदी करने में, पुतलों से लड़कौशल सीखने में, अपना बचाव का अभ्यास करने में, इस प्रकार से। नाइट जो थे वो अपनी सेवाएं अन्य लॉर्ड को भी दे सकता था, पर उसकी सबसे पहली जो निष्ठा है वो होनी चाहिए थी अपने लॉर्ड के प्रति, ठीक है, यानी कि वो अन्य लॉर्ड को सेवा दे सकता था अपनी, लेकिन सबसे पहली निष्ठा उसकी अपने लॉर्ड के जो मैन था उसके प्रति होनी चाहिए। ओके, तो नाइट्स वर्ग की ये विशेषताएं थी और उदय इस प्रकार से हुआ। अगला क्वेश्चन, भिक्षुओं की जीवनचर्या का वर्णन कीजिए, ठीक है। वैसे तो प्रश्न तीन नंबर में भी आ सकता है, लेकिन अब आठ नंबर में जब आएगा तो आप आठ पॉइंट कैसे लिखोगे वो आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी होते हैं। तो आ जाइए देखते हैं। देखो भिक्षुओं की विशेषताएं, तो सबसे पहली विशेषता, ये जो भिक्षु होते थे ये आम आबादी से बहुत दूर एबी जिसे मठ यानी कि मोनेस्ट्री बोला जाता था, यहाँ पे रहते थे, ठीक है। इन भिक्षुओं को निश्चित रूप से विशेष नियमों का पालन करना होता था। जैसे मैं आपको बताऊं कि ये बहुत दूर आबादी से कैसे रहते थे। जो पादरी होते थे वो गांव के बीच में रहा करते थे, चर्चों के आसपास, है ना। लेकिन भिक्षु जो थे वो ऐसे जगहों से बहुत दूर रहते थे जहाँ पे जनसंख्या बहुत ही कम होती थी, अकेलेपन में, ठीक है, जिसे एबी मोनेस्ट्री या फिर मठ कहा जाता था। अब इन्हें एक निश्चित और विशेष नियम का पालन करना होता था। जैसे कि ये भिक्षु लोग अपना सारा का सारा जीवन ओबे में रहने में गुजारते थे। ओबे में रहते, वहीं पे प्रार्थना करते, ठीक है, अध्ययन करते, कृषि जैसे जो शारीरिक श्रम होते थे ये कार्य करते थे, ठीक है। जिस प्रकार पादरी केवल पुरुष बन सकते थे, महिलाएं नहीं, पादरी शादियां नहीं कर सकते थे, उसी प्रकार से थोड़ा सा उलट जो भिक्षु की जिंदगी थी ये पुरुष भी जी सकते थे और स्त्रियां भी, और ये भी शादियां नहीं करते थे, ठीक है। ऐसे जो पुरुष होते थे जो भिक्षु बनते थे उन्हें मोंक कहते थे, और ऐसे स्त्रियों को नन कहा जाता था जो भिक्षुणियां बनती थी, ठीक है। पुरुषों के लिए और महिलाओं के लिए अलग अलग ओबे का निर्माण किया गया था। पादरियों की तरह भिक्षु भिक्षुणियां भी इस विवाह नहीं कर सकते थे। पुरुष और महिलाओं के लिए अलग अलग ओबे बने थे, ये तो ऊपर ही बता दिया। अब आता है यहाँ पे एक फ्रायर शब्द, ठीक है। फ्रायर कौन थे? तो तेरहवीं शताब्दी में भिक्षुओं के कुछ ऐसे समूह उभर कर सामने आए जिन्हें फ्रायर कहा गया। कैसे थे ये? इन्होंने कहा कि हम मठों में नहीं रहेंगे, हम एक जगह स्थापित होकर नहीं रहेंगे, हम जो है अपने धर्म का इस प्रचार, इसका प्रचार प्रसार करेंगे, घूम घूम कर लोगों को उपदेश देंगे, ठीक है, और उनसे मिलने वाले दान से अपनी जीविका चलाएंगे। तो ये बोले फ्रायर कि हम भाई हम मठों में नहीं रहेंगे, हम तो बाहर घूमेंगे, लोगों को उपदेश देंगे और उनसे जो दान मिलेगा उसी से अपनी जीविका चलाएंगे। इससे क्या होगा? फैलाव होगा हमारे धर्म का, है ना।
तो ये थे भिक्षुणियों की विशेषताएं। समझ में आ गया बढ़िया तरीके से। इंग्लिश में explain the background of the rise of knights class and write the characteristics of knights. तो क्या क्या पॉइंट है अब आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। फीचर्स क्या है नाइट्स के बारे में, नाइट्स का उदय कैसे हुआ, सारी की सारी बातें आप यहाँ पे देख सकते हैं। फीचर्स बोल सकते हैं या फिर कैरेक्टरिस्टिक्स बोल सकते हैं, ये रहे सारे पॉइंट। ओके, अगला कि describe the life style of monks. तो मॉन्क्स की लाइफ स्टाइल क्या होती है, सारी की सारी बातें आप यहाँ पे देख सकते हैं बच्चों, सब के सब अच्छे से दी गई हैं। ओके, चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 29 की। अब यहाँ पे हैं आपके दो क्वेश्चन जो कि लिटरली इस चैप्टर सेकंड के बहुत इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है 29, ये कहता है कि जो मंदिर थे ये मेसोपोटामिया की जो संस्कृति है इसका एक महत्वपूर्ण हिस्सा थे। दैट मीन्स मंदिर मेसोपोटामियन कल्चर में सबसे इंपॉर्टेंट थे। समझाइए कैसे, तो टिप्पणी करनी है आपको कि मंदिर कैसे होते थे, क्या लोग कार्य वगैरह करते थे, सारी की सारी बात आपको बतानी है। ठीक है, तो ध्यान से पढ़ते हैं। देखो मंदिर जो थे मेसोपोटामिया में ये इंपॉर्टेंट पार्ट रहे थे, कैसे समझेंगे। सबसे पहली बात, मेसोपोटामिया में पाए गए सबसे पहला जो ज्ञात मंदिर है वो एक छोटा सा देवालय था। देवालय यानी कि जहाँ पे सिर्फ मुख्य देवता की मूर्ति होती है, तो ऐसा एक हमें देवालय मिला मंदिर के रूप में, ठीक है, जो कि कच्ची ईंटों से बना हुआ था। ठीक है, तो ये हो गया पहला पॉइंट। दूसरा, हमें बहुत सारे मंदिर के साक्ष्य ऐसे मिले हैं जो कि ऐसा माना जाता है कि ये देवी देवताओं के निवास स्थान रहे थे, जैसे कि और जो कि चंद्रदेव के, अ, अधि, अ, माने जाते हैं, इन्नाना जो प्रेम व युद्ध की देवी मानी जाती है, ये यहाँ के प्रमुख देवी देवता के निवास रहे होंगे। ठीक है, साथ ही कुछ प्रारंभिक मंदिर, शुरुआत के जो मंदिर थे वो ऐसा लगा था कुछ साधारण घरों की तरह हैं, क्योंकि भाई मंदिर भी तो किसी देवता, देवी देवता के घर ही तो होते थे। ठीक है, अब मेसोपोटामिया में देवता खास करके पूजा का केंद्र बिंदु होते थे। ठीक है, लोग क्या करते थे, लोग देवी देवताओं के पास में अन्न, दही, मछली वगैरह लाते थे। ठीक है, उसके बाद देवता पूजा केंद्र के बिंदु हो गए। आराध्य देव सैद्धांतिक रूप से खेतों के, यानी कि इनके जो देवता होते थे, ठीक है, आराध्य देव यही पूजा का केंद्र बिंदु होते थे और सैद्धांतिक रूप से यही इनके खेतों के, इनके मत्स्य क्षेत्र, इतने इतने यहाँ के जो स्थानीय लोग थे, इनके पशुधनों के स्वामी भी माने जाते थे। ठीक है, तो ये इनकी इंपॉर्टेंस हो गई देवता की। उसके बाद समय आने पर उपज को उत्पादित वस्तुओं में बदलने की प्रक्रिया, जैसे कि जैसे फसल हो गई पूरी, अब वो उसको बदलने की प्रक्रिया लाइक किसी से तेल निकालना, अनाज को पीसना, काटना, ऊनी कपड़ों को बुनना, ये सभी मंदिरों के आसपास ही होते थे। तो ये भी कह सकते हैं कि मंदिरों ने अपने आप को आर्थिक क्रियाकलाप के रूप में विकसित कर लिया था। ठीक है, उसके बाद एक दो पॉइंट और है कि घर परिवार से ऊपर के स्तर, व्यवस्थापक, व्यापारियों की नियोक्ता, अन्न, हल जोतने, हल हल जोतने वाले पशुओं, रोटी, जौ की शराब, मछली आदि के आवंटन और वितरण के लिखित अभिलेखों में पालक के रूप में, यानी कि इन सभी के लिए जो वितरण होगा ये लिखित रूप में थे, क्या-क्या नियम होंगे, तो इन सभी को पालन करवाने के लिए पालक के रूप में मंदिर ने धीरे-धीरे अपने क्रियाकलाप बढ़ा लिए और मुख्य रूप से शहरी संस्था भाग लेने लगी। तो एक क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि मेसोपोटामिया के मंदिरों ने धीरे-धीरे अपने क्रियाकलाप बढ़ा लिए, समझाइए कैसे। तो पूरा आंसर आपको यहाँ पे बता देना है, ठीक है। इसमें इस आंसर से आपको मिलेंगे 5 नंबर इस क्वेश्चन के, धीरे धीरे क्रियाकलाप बढ़ा लिए इसके, इसमें 2 से 3 पॉइंट आप अपने और बताएंगे तब आपको पूरे 8 मिलेंगे, ठीक है, क्योंकि इसके आगे भी और 1-2 पॉइंट है। ओके, तो पहला क्वेश्चन हो गया। अब सेकंड पढ़ते हैं कि मेसोपोटामिया का जो प्राचीनतम नगर है उर नगर, इसमें नियोजन पद्धति का अभाव था, यानी कि नगर नियोजन जो था उर का, ये सही नहीं था, अच्छा नहीं था। साथ ही यहाँ के घरों के बारे में कुछ अंधविश्वास भी फैले हुए थे, वर्णन कीजिए। तो उर की नगर नियोजन पद्धति को समझाना है और उर में फैले हुए अंधविश्वासों को बताना है, ठीक है। तो आ जाइए बड़े ध्यान से समझते हैं, बहुत ही आसान है ये वाला क्वेश्चन, ध्यान से समझते हैं। मेसोपोटामिया के प्राचीनतम नगर उर, तो हुआ ये कि उर नगर की सबसे पहली जो खुदाई थी ये हुई थी 1930 के दशक में, एकदम व्यवस्थित तरीके से, ठीक है। अब जब खुदाई हुई तो ये देखा गया कि उर नगर जो है यहाँ पे बहुत ही पतली पतली और घुमावदार गलियां थे, ठीक है। यहाँ पे जो घर थे वो एक जैसे बिल्कुल भी नहीं थे, इसीलिए इन पतली घुमावदार गलियों से अनाज के बोरे इत्यादि चीज़ को अंदर घरों तक पहुंचाने के लिए किसी बैलगाड़ी वगैरह का उपयोग नहीं होता था, बल्कि गधे इन पे लाद के लिए जाया जाता था, ठीक है। अब जब पतली घुमावदार गलियां हैं तो सिंपल सी बात है कि जल निकासी की व्यवस्था होगी नहीं, जो ड्रेनेज सिस्टम है वो तो होगा ही नहीं। इसलिए ये देखा गया कि जल निकासी के लिए नालियां सड़कों के किनारे ना होकर घरों के भीतर पाई गई। अरे घरों के भीतर नालियां क्यों हैं भाई, है ना, ये चीज़ तो इसमें जल नियोजन जो है इसकी व्यवस्था नहीं थी। चौथा, घरों की छत का ढलान होना, यानी कि घरें जो थी, जो घर होते हैं उनकी छत इस तरीके से ना होके कुछ इस प्रकार की होती थी, ठीक है, जिससे क्या होता था, बारिश का सारा का सारा पानी घर की छतों के माध्यम से क्या पहुंच जाता था, सड़कों पर, ठीक है, जिससे क्या होता था, बेसिकली कीचड़ हो जाता था। तो इसके लिए क्या किया उन्होंने, जो छत थी वो ढलान ऐसी बनाई कि पानी जो है वो नालियों में चला जाए, घर के अंदर जो नालियां हैं इनके माध्यम से हौज में चला जाता था। अब हौज में चला जाएगा तो बाहर कीचड़ वगैरह नहीं होता था, ठीक है, पहले होता था, धीरे धीरे करके उन्होंने सुधार कर लिया। अब ये लोग क्या करते थे कि जो कूड़ा करकट होता था उसको गली में ही डाल देते थे। आजकल आपने हर जगह देखा है कूड़ा करकट को गली में डाल दिया। आजकल वैसे तो आ, क्या नाम है वो कूड़े वाली गाड़ी भी आती है।
ठीक है, लेकिन वहाँ पे तो ऐसा था नहीं, तो वो गली में डाल देते थे। अब किसी जगह पे वो रहते हैं, ठीक है, वो सड़क, ठीक है, और उनके घर का दरवाज़ा इक्वल है, लेकिन अब वहीं पे कूड़ा डालते जाएंगे, कूड़ा डालते जाएंगे सामने की तरफ थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत, तो आने वाले दस बीस साल में क्या होगा कि स-, जो घर की आगे की सड़क है वो ऊंची हो जाएगी और घर का दरवाज़ा छोटा लगने लगा, लगने लगेगा, तो दहलीज को ऊंचा उठाना पड़ता था, ठीक है, जिससे घर में गंदगी ना पहुंचे। फिर परिवार में गोपनीयता की बात आएगी, तो गोपनीयता कैसे थी, तो वैसे तो यहाँ पे जो घर देखे गए वो दो तीन मंजिल तक के देखे गए, इसीलिए कमरों में खिड़कियाँ नहीं होती थी, खास करके जो निचले तल के कमरे होते थे पहली मंजिल के, पहली मंजिल इन द सेंस कि ग्राउंड फ्लोर के, ठीक है, तो ये जो कमरे होते थे इनमें खिड़कियाँ नहीं होती थी। तो भाई खिड़कियाँ नहीं होगी तो रोशनी कहाँ से आएगी, रोशनी आती थी रोशनदानों से, ठीक है, रोशनदान यानी कि घर का मेन जो दरवाज़ा होता था वहाँ से। अब बारी आती है शगुन अपशगुन संबंधी बातें, यानी कि अंधविश्वास। तो सबसे पहला तो ये था कि लोगों का ये मानना था कि अगर घर की दहलीज ऊंची उठी हुई है तो वह धन लाती है, जबकि घर की दहलीज ऊंची क्यों उठी होती थी, क्योंकि उससे कहीं घर में गंदगी ना आ जाए आने वाले कुछ सालों के भीतर, ठीक है। दूसरा, यदि सामने का दरवाज़ा अगर किसी दूसरे घर की ओर ना खुले तो वह सौभाग्य प्रदान करता है, यानी कि अगर तुम्हारा घर के सामने किसी और का दरवाज़ा नहीं है, किसी और के घर का, तो ये अच्छा होता था, ठीक है। लेकिन अगर घर का लकड़ी का मुख्य दरवाज़ा बाहर की ओर खुलता है, घर का जो दरवाज़ा था लकड़ी का, अगर ये बाहर की ओर खुलता है तो पत्नी पति के लिए यंत्र यानी कि दुख का कारण बनेगी। नगरवासियों के लिए एक कब्रिस्तान था जो कि कुछ लोगों के, अ, कुछ लोग जो थे वो घरों में ही दफन थे। तो इस प्रकार से आप बता सकते हैं, ठीक है। तो ओ नगर की क्या-क्या विशेषताएं वगैरह सारा कॉन्सेप्ट हो गया आपका। चलिए अगला देखते हैं। तो temples were an important part of Mesopotamian culture, comment. तो करते हैं कमेंट, लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर देंगे इसको। <laughs> ठीक है, यहाँ से पढ़ लेना आप अच्छे तरीके से, ये रहा आपका कंप्लीट आंसर। सेकंड क्वेश्चन कि the city of Ur, the oldest city from Mesopotamian, lack a city planning system, lack of city planning system. Besides some superstitions about houses were also spread here, describe. तो देख लेते हैं सबसे पहले तो किस प्रकार से ओल्ड सिटी, अ, जो थी मेसोपोटामिया की वो सिटी वो रही थी, तो यहाँ से पढ़ लीजिए, ठीक है। अब शगुन अपशगुन बन-, संबंधी बातें क्या थी, फैमिली प्राइवेसी फैमिली चीज क्या थी, सारी पढ़ सकते हैं यहाँ से, ओके। चलिए अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो यहाँ पे है बच्चों अगला क्वेश्चन नंबर थर्टी, बड़े ध्यान से पढ़ना। क्वेश्चन क्या है, कुओमिनतांग के नेता के रूप में चियांग काई शेक इसके कार्यों का वर्णन करते हुए यह भी स्पष्ट कीजिए कि कुओमिनतांग देश को एकीकृत करने की कोशिश में क्यों असफल है। देखिए ध्यान से पढ़िएगा, जो अब हम बात करते हैं कुओमिनतांग की, इनकी मृत्यु हो जाती है, तो इनके नेता के रूप में जो चियांग काई शेक हैं, इनके कार्य क्या थे ये बताओ, ठीक है। फिर कुओमिनतांग देश को एकीकृत करने की कोशिश में क्यों असफल हो गए ये बताइए। तो कार्य और असफल ये बताने हैं, ओके। तो हम बात करते हैं सबसे पहले चियांग काई शेक के कार्यों के बारे में, ध्यान से पढ़िएगा, चाइना की बात कर रहे हैं। तो सबसे पहला आता है वार्लर्स पर नियंत्रण करना। अब ये वॉर्लर्स क्या थे, तो इन्होंने क्या किया कि जब सैन्य अभियान चलाए जा रहे थे तो सैन्य अभियान के जरिए वार्लर्स यानी कि स्थानीय नेता उससे सत्ता छीन ली। तो क्या किया उन्होंने, वार्लर्स स्थानीय जो नेता था उससे सत्ता छीनी और साम्यवादियों को खत्म कर दिया और पूंजीवाद को इन्होंने स्थापित किया। तो सबसे पहले क्या किया इन्होंने, स्था-, स्थानीय जो नेता थे उन पर अपना नियंत्रण कर लिया और साम्यवाद को खत्म कर दिया। दूसरा, राष्ट्र का सैन्यीकरण, अर्थात चियांग काई शेक ने सेकुलर और विवेकपूर्ण अलौकिक कन्फ्यूशियसवाद की हिमा-, हिमाकत की, ठीक है, लेकिन साथ ही राष्ट्र का सैन्यीकरण करने की भी कोशिश की, यानी कि जो कन्फ्यूशियसवाद के विचार थे उनको तो उन्हें समर्थन दिया विचार उन, और उनको आगे भी बढ़ाया, लेकिन उन्होंने राष्ट्र को पूरी तरीके से सेना के हाथ में सौंपने की बात करी, लेकिन ये कर पाया नहीं, तो उसको देखते हैं। चियांग काई शेक ने महिलाओं को चार सद्गुण पैदा करने के लिए प्रोत्साहित किया। कौन कौन से? सतीत्व, रूप रंग, वाणी और काम, और साथ ही उनकी भूमिका को लेकर घरेलू स्तर पर देखने पर जोर दिया गया। तो इन्होंने महिलाओं के लिए कुछ इन कार्यों को किया था, ठीक है। उसके बाद सामाजिक और सांस्कृतिक बदलाव में स्कूल और विश्वविद्यालयों के फैलने से मदद मिली। इसमें एक एक विद्यालय का नाम है पीकिंग विश्वविद्यालय, इसकी स्थापना हुई थी 1902 में, ओके। तो ये तो हो गए इनके कार्य। अब बारी ये आती है कि आखिर देश को एकीकृत करने में ये असफल क्यों हो गए? तो असफल इसलिए हो गए, सबसे पहला था संकीर्ण सामाजिक आधार, क्योंकि समाज में लोग एक नहीं दो नहीं कई सारी जाति धर्म विविधताओं के लोग रहते थे, इसलिए नहीं कर पाया। दूसरा, सीमित राजनीतिक दृष्टि, क्योंकि कुछ ही लोगों को पॉलिटिकली ज़्यादा नॉलेज थी। साथ ही पूंजी नियमन, पूंजी नियमन और भूमि अधिकार में समानता लाने में असमर्थ था, यानी कि एक तरफ तो पूंजी नियमन करना चाहते थे, ठीक है, और साथ ही भूमि अधिकारों को भी लागू करना चाहते थे, तो ये दोनों चीज़ें एक साथ तो हो नहीं सकती थी, तो ये कारण हुआ, ठीक है। चौथा, लोगों की समस्या पर ध्यान ना देकर फौजी व्यवस्था को थोपने का इन्होंने प्रयास किया था। अब जब लोगों, अब आप नेता हो कहीं के, ठीक है, अब आपकी जनता ये चाहती है कि आप वहाँ पे लोकतंत्र स्थापित करो, लेकिन आप सोच रहे हो नहीं हम तो सैनिक स्थापित करेंगे, तो कभी सफल हो पाओगे? जनता प्रोटेस्ट कर देगी तुरंत, और प्रोटेस्ट, प्रोटेस्ट जहाँ पे हुआ आपको अपनी सरकार छोड़नी पड़ जाएगी, है ना। तो वही चीज़ यहाँ पे हुई, इसका विरोध किया गया था इस चीज़ से। ओके बच्चों, तो ये तो हो गया पहला वाला। अब सेकंड क्वेश्चन बहुत ही छोटा है, लेकिन इसमें पता है क्या है, इसमें पॉइंट के आपको आंसर मिलेंगे, आठ पॉइंट आठ पूरे नंबर। क्वेश्चन, ताइवान का लोकतंत्र के रूप में रूपांतरण एक नाटकीय मोड़ रहा, व्याख्या कीजिए। तो ताइवान में लोकतंत्र किस प्रकार से आया ये हमें समझाना है।
चलिए देखते हैं। तो ताइवान में लोकतंत्र का रूपांतरण एक नाटकीय मोड़ रहा, कैसे, ध्यान से पढ़ते हैं। हुआ ये कि चीनी साम्यवादी दल, ठीक है, ध्यान से पढ़ना, चीनी साम्यवादी दल से पराजित होकर जो चियांग काई शेक थे, जब वो असफल हो गए सारी चीज़ों करने में, तो वो 1949 में ताइवान भाग चले गए। ठीक है, अब जब ताइवान गए तो उन्होंने वहाँ पर चीनी गणतंत्र की स्थापना की। ठीक है, कुओमिंतांग ने चियांग काई के काई शेक के नेतृत्व में, किसने, कुओमिंतांग ने चियांग काई शेक के नेतृत्व में एक दमनकारी सरकार की स्थापना की, लेकिन भूमि सुधार भी इन्होंने लागू कर दिए। अब भूमि सुधार लागू किए तो साथ ही साथ इन्होंने अर्थव्यवस्था का आधुनिकीकरण भी करना शुरू कर दिया भूमि सुधार के साथ में ही। फिर उन्होंने 1975 में जब चियांग काई शेक की मृत्यु हो गई तब धीरे धीरे करके लोकतंत्र का रूपांतरण शुरू हुआ कहाँ पे, ताइवान में। और फाइनली 1887 में जो फौजी कानून लगा हुआ था उसको हटा दिया गया। ठीक है, अब यहाँ के जो विरोधी दल थे, विरोधी दलों को गठन की इजाज़त मिली और स्वतंत्र मतदान, यानी कि जो विरोधी थे कि सरकार का विरोध नहीं कर पाते, उनको इजाज़त मिली कि आप कर सकते हो। फिर स्वतंत्र मतदान हुआ, फिर ताइवानियों को सत्ता में लाने का प्रारंभ, अ, जो था वो शुरू कर दिया गया था। इस प्रकार से ताइवान में पूर्ण राजनयिक संबंध और दूतावास रखना संभव नहीं है अभी भी, क्योंकि इसे चीन का एक हिस्सा माना जाता है। इस प्रकार से ताइवान में लोकतंत्र स्थापित हुआ था। ठीक है, मेनली आपको ये सात पॉइंट यहाँ पे छह पॉइंट दिख रहे हैं। अब इसमें आपको एक दो पॉइंट अपनी तरफ से और ऐड करने हैं। ठीक है, तो आपके ये क्वेश्चन भी हो गया। अब इंग्लिश में देखें, describe the actions of Chiang Kai shek as leader of the Kuomintang and explain why the Kuomintang failed in its efforts to unify the country. तो कैसे कैसे क्या पॉइंट है, आप सारी बातों को यहाँ पे अच्छे तरीके से पढ़ सकते हो बच्चों। ठीक है, Taiwan transformation into democracy was a dramatic turning point, explain इस प्रकार से। तो पहला question, works of Chiang Kai shek, तो क्या वर्क थे चियांग काई शेक के, यहाँ से पढ़िए। एंड सेकंड कि रीजन क्या थे फेलियर के, तो फेलियर्स के रीजन पढ़ सकते हैं। एंड उसके बाद में Taiwan transformation into a democracy was a dramatic turning point, तो यहाँ से आप ये पढ़ सकते हैं। ओके, चलिए अब बात करते हैं सेक्शन नंबर डी की। और सेक्शन नंबर डी में जब आप ध्यान से पढ़ेंगे तो ये है आपका स्रोत आधारित वाला। तो क्वेश्चन 31 क्या कहता है, सिडनी के इलाके का एक वर्णन 1790। तो आ जाइए सिडनी इलाके का क्या वर्णन है। तो ब्रिटिशों की उपस्थिति ने आदिवासियों के उत्पादन को नाटकीय ढंग से अस्त व्यस्त कर दिया। जब ब्रिटिश आए तो आदिवासियों के उत्पादन को इन्होंने अस्त व्यस्त कर दिया। हजारों भूखे मुखों से आने से जिनके पीछे सैकड़ों और आए, यानी कि जो वो ल-, क्या नाम है, यूरोप से ठीक है, जो आए थे उनको भूखा कहा गया, उसके पीछे और व्यक्ति आए, तो इससे स्थानीय खाद्य संसाधनों पर बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ा था। ठीक है, आप इसे चाहो तो पढ़ लेना, काफ़ी बड़ा है। मैं क्वेश्चन आपको समझाता हूँ। क्वेश्चन क्या है, उपरोक्त पंक्तियों में वर्णन किसके बारे में और कब किया गया? तो वर्णन किसका है, सिडनी के इलाके का, और सेवनटीन नाइन्टी में हुआ था। आदिवासियों के उत्पादन को नष्ट करने के क्या दुष्परिणाम हुए? ठीक है, तो आदिवासियों का जब उत्पादन नष्ट किया गया तो क्या परिणाम हुआ? तो बहुत सारे लोग जो थे वो भूखे मरने लगे थे। ठीक है, यहाँ पे देखेंगे हजारों की संख्या में लोग भूखे मरने लगे। अगला, नवातुंग द्वारा किए गए कार्य से आदिवासियों पर क्या प्रभाव पड़ा? तो अभी देखते हैं नवांगतुंग, ठीक है, नवांगतुंग, अब ये कहाँ है, ये रहा। ठीक है, तो इसने क्या कार्य किए थे, इससे क्या असर पड़ा था? तो यहाँ से लेके ये रहा आपका, बस ये इतना आपको लिख देना है। तो लिख देंगे नवातुंग बिना वजह पेड़ों को काटते थे, नवांगतुंग, जिससे आदिवासी ना तो डोंगी बना सकते थे, ना जंगली शहद इकट्ठा करते थे, ना ही जानवर पकड़ सकते थे। तो पेड़ों को काट दिया, अब आदिवासी जंगल पर निर्भर थे तो सारी चीज़ इनकी नष्ट हो गई। किसी पवित्र अनुष्ठान भूमि के निर्माण कहकर ये पत्थरों को वहाँ से हटाकर चट्टान लगा दिया करते थे, जिससे ये वहाँ जा ना पाए। मिट्टी खोदकर उसे आकार देके पका दिया गया, जमीन में गड्ढे बना दिए गए, बहुत भारी भरकम इमारतें तैयार कर दी गई, जिसके कारण आदिवासी इनकी वनस्पतियों से बचकर दूर जाने लगे। तो जहाँ पे ये खुद रहते थे वहाँ नवातुंग, नवांगतुंग लोगों ने ऐसा कर दिया, ठीक है ना। अब वहाँ से जाने लगे क्योंकि भाई जंगल तो उनका पूरे तरीके से नष्ट हो गया था आदिवासियों के लिए, इसीलिए। आ गया समझ में? इंग्लिश में a description of the locally of locality of Sydney 1790, तो क्या है आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। एंड उसके बाद में दिया गया है कि what are the above lines describing and when was it done. तो क्या क्या पॉइंट है यहाँ से आप पढ़ सकते हैं अच्छे तरीके से, सारे क्वेश्चन सारे आंसर एक ही बार में। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 32, दासों के प्रति व्यवहार। तो दासों के प्रति क्या व्यवहार रहा है, सारी चीज़ें यहाँ पे पढ़ेंगे बढ़िया तरीके से। तो देख लो यहाँ पे आप चाहो तो पढ़ लो, मैं आपको आंसर बताता हूँ सीधा का सीधा। पहला क्वेश्चन है बच्चों कि दास प्रजनन, इसका क्या अर्थ होता है? तो दास प्रजनन का अर्थ है कि गुलामों की संख्या बढ़ाने की एक ऐसी प्रथा, दासों की गुलामों की संख्या बढ़ाने की एक ऐसी प्रथा जिसके अंतर्गत दासियों यानी कि महिला जो दासियां हैं इनके साथ मुर्दों को अधिक से अधिक बच्चे जन्म करने के लिए प्रोत्साहित करना, ठीक है, ताकि उनके बच्चे भी आगे चलकर दासी बने रहें और इस प्रकार से दास प्रजनन चलता रहे। दूसरा, नीरो ने इन लोगों के प्रति कैसा रवैया अपनाया था? तो नीरो ने इस अभिलेख के द्वारा ऐसे लोगों को फटकार लगाई, उन्हें डांटा, उन पर व्यंग्य किया कि उन सारे मार्गों पर सेना लगा दी जाए जहां सैनिकों के साथ दोषियों और फांसी पर चढ़ाने के लिए उन्हें ले जाया जा रहा है। वहां पे क्या लगा दिया जाए, वहां मार्गों पर सेना लगा दी जाए। अगला, इतिहासकार टैसिटस ने प्रारंभिक राज्य के प्रमुख सामाजिक समूहों का वर्णन किस प्रकार किया? तो इतिहासकार टैसिटस के बारे में यहाँ पे हम देख लेते हैं एक बार कहाँ पे है।
इतिहास का टेसिटस, आ, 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 ये तो हो गए ल्यूसियस। इतिहास का टेसिटस के बारे में तो यहाँ पे कुछ भी नहीं है। अच्छा, ये क्वेश्चन मतलब इस टॉपिक के बारे में अलग से, ओके। तो इतिहास का टेसिटस ने प्रारंभिक साम्राज्य के प्रमुख समूह का वर्णन इस प्रकार से किया। सबसे पहला सेनेटर, सेनेटर जो कि एक पेट्रो शब्द है जिसका अर्थ होता है पिता। दूसरा असुरही, असुरही वर्ग के प्रमुख सदस्य थे जनता का सम्माननीय वर्ग जिनका संबंध महान घरानों से था। और तीसरा था फूहड़, फूहड़ निम्नतर वर्ग यानी कि, अ, कमी, अ, कमीनकारू, ठीक है, जो उसके अनुसार सर्कस, थिएटर, तमाशे इत्यादि में कार्य आते थे। तो तीन इसने बताए थे, कौन कौन से? सेनेटर, अश्वरोही और फूहड़ निम्नतर, ये तीन इसने बताए थे। तो कोई दो आपको बताने थे बस, ज़्यादा नहीं, ठीक है। तो दास प्रजनन, नीरो, इतिहास का टेसिटस, सारी चीज़ समझ में आ गई, आ गई होंगी। आगे ट्रीटमेंट ऑफ स्लेव्स, तो स्लेव्स के ट्रीटमेंट के बारे में क्या-क्या बातें हैं आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। उसके बाद आगे डिस्कस करते हैं, तो ये रहे आपके क्वेश्चन और आंसर अच्छे तरीके से दिए गए हैं, ठीक है। चलिए आगे डिस्कस कर लें। अब बात करते हैं अगले की। तो यहाँ पे है बच्चों गजन खान के भाषण के बारे में। अब गजन खान क्या भाषण देते हैं क्या नहीं, इसको पढ़ते हैं बड़ी ध्यान से, ओके। तो, अ, पढ़ना क्या है, सीधा क्वेश्चन आंसर देखते हैं। तो पहला इलखानी शासक कौन था जिसने धर्म परिवर्तन करके इस्लाम ग्रहण किया था? तो वो कौन था? वो यहाँ पे देखेंगे अभी हम, गजन खान। गजन खान बारह सौ पचानवे से तेरह सौ चार, ये पहला इलखानी शासक था, ठीक है, जिसने, अ, क्या बोलते हैं, धर्म परिवर्तन करके इस्लाम ग्रहण किया था। अगर आप देखेंगे इस दौरान इसने किया था, बेसिकली बारह सौ पचानवे में शुरू किया था और तेरह सौ चार में इसकी फिर मृत्यु हो गई थी। एक सेकंड, अगला क्वेश्चन क्या है बच्चों कि उपरोक्त गद्यांश में दिए गए भाषण को किस व्यक्ति ने लिखा है? तो उपरोक्त गद्यांश में दिए गए भाषण को किसने लिखा है? अ, इसके वजीर जिसका नाम था रशीउद्दीन, क्या नाम था? रशीउद्दीन, इसने लिखा था, ठीक है, ईरानी वजीर। तो इसके ईरानी वजीर रशीउद्दीन ने लिखा था। उपरोक्त गद्यांश में भाषण के अंतर्गत किसानों के लिए क्या कहा गया है? तो किसानों के लिए देखते हैं भाई क्या कहा गया था भाषण के अंतर्गत। अ, किसान, ये रहा देखो कि यदि आप किसानों का अपमान करेंगे और उनके बैल और उनके अनाज के बीज को छीन लेंगे तो उनकी फसलों को कुचल डालेंगे, तो आप भविष्य में क्या करेंगे? एक आज्ञाकारी कृषक वर्ग एक विद्रोही कृषक वर्ग में अंतर समझाना समझना हमें आवश्यक है। तो हमें कृषकों के साथ में इतना व्यवहार अनुचित नहीं करना चाहिए। बस वही सारी बातें आपको यहाँ पे लिख देनी है बच्चों, ठीक है, समझ गए अच्छे तरीके से। अगला डिस्कस करते हैं इंग्लिश में, तो गे, अ, क्या नाम है, गजन खान स्पीच। तो क्या है गजन खान की स्पीच, आप यहाँ से पढ़ सकते हैं बढ़िया तरीके से, ठीक है, ये रहा आपका। फिर आता है इसके क्वेश्चंस, तो तीनों क्वेश्चन यहाँ पे रहे और तीनों क्वेश्चन आपके यहाँ पे हैं जो कि आप देख सकते हैं, ठीक है बच्चों।
चलिए आप डिस्कस करते हैं सेक्शन नंबर ए को। अब सेक्शन ए में देखिए आपका ये पाँच नंबर का मैप है, ठीक है। तो पिछले आपके तीन पेपर में हम तीन चैप्टर के जो मैप है वो पूरे समझ चुके हैं बढ़िया तरीके से, और स्पेशली एक आपकी डिमांडेड और एक ब्रह्मास्त्र वाली वीडियो मैप के ऊपर मैं बना चुका हूँ ऑलरेडी। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो हाईली रिकमेंडेड है, यहाँ पे आई बटन में आपको मैं लिंक दे दूंगा मैप की वीडियो का, जाके देख लेना। अब हम ये बात करते हैं कि पेपर में आपके मैप के क्वेश्चन कैसे आएंगे। तो मैप का क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से आएगा कि आपको तीन जगह दी जाएंगी, ठीक है। सबसे पहले तीन नंबर के लिए, तीन मार्क्स के लिए तीन जगह दी जाएंगी। इन तीन जगह को आपको किसी एक मैप पे, चाहे कोई सा मैप आए, लाइक पूरा वर्ल्ड का आ जाए या फिर किसी मेसोपोटामिया का, ऑस्ट्रेलिया का, कहीं का भी आ जाए, आपको उसमें उन तीन जगह को बताना है, ठीक है। फिर अगला जो मैप रहेगा उसमें आपको दो चीज़ें अंकित की हुई दी जाएंगी। जैसे ये देख रहे हैं ना, ए यहाँ पे है और बी यहाँ पे, ये अंकित किया हुआ है, और इसी के संबंध में फिर आपसे ये दो जानकारी दी जाएंगी और इसका नाम बताना होगा, आपको लिखना होगा, ठीक है। अब मैप, कई बच्चे कहते हैं कि सर जी मैप लगा के आना या नहीं, तो पॉलिटिकल साइंस में आपने मैप नहीं लगाया होगा क्योंकि उसमें टेबल दी गई थी, लेकिन इसमें आपको मैप लगा के आना है पेपर में। कैसे? जो लाइन दी जाएंगी और जो चीज़ें दी गई उसको इंडिकेट करके नाम लिख के आना है, ओके। चलिए अब अभी तक हमने आपके कई सारे डिस्कस कर लिए थे मैप। अब यहाँ पे हम एक और नया मैप डिस्कस करेंगे, ठीक है। और ये मैप बेसिकली यहाँ पे देख सकते हैं जो इटली के राज्य है इसके बारे में। तो इटली के राज्य में आपके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो पांच जगह हैं, ठीक है, पाँच से छः जगह। कौन कौन सी? सबसे पहले छोटे छोटे तीन द्वीप याद कर लो, ठीक है, तीन द्वीप याद कर लो। कौन कौन से? कोर्सिका, सार्डिनिया और सिसिली। तो कोर्सिका कहाँ है? ऊपर में, ये सार्डिनिया है और ये सिसिली है। फिर याद कर लो आप जिनेवा, जिनेवा आपका इस जगह पे है, और ऊपर पादुआ और वेनिस है। बस ये याद करो पादुआ और वेनिस, और नीचे आप रोम याद कर लो और फ्लोरेंस, ठीक है। तो पहले हम देखते हैं द्वीप कौन सा कहाँ कहाँ पे है, ध्यान से बच्चों देखो। सबसे पहला जो हमारा ये है, ये क्या है बच्चों? पहला वाला ये है कोर्सिका। क्या है ये? ये है कोर्सिका। दूसरा वाला जो आपको ये दिख रहा है ये क्या है? ये है सार्डिनिया, ठीक है, ये क्या है? सार्डिनिया, इसको हटा दो, सार्डिनिया। और तीसरा क्या है? ये है अभी सिसली, है ना, ये है सिसली। तो ये तो हो गए छोटे द्वीप। अब हम डिस्कस करते हैं जो हमने आपको तीन जगह और बताई हैं। सबसे पहले ऊपर है जिनेवा, पादुआ और वेनिस, ठीक है। तो जिनेवा कहाँ है आपका? ये रहा जिनेवा, ठीक है, यहाँ पे है पादुआ और इसी के नीचे आपका वेनिस। फिर यहाँ पे आपका आ जाता है रोम और यहाँ पे आपका जाता है फ्लोरेंस। बस ये चीज़ें आपको याद रखनी है इटली के राज्य के बारे में, और कुछ भी याद रखने की जरूरत नहीं है। तीन द्वीप और वो पांच जगह है, बस इससे ज़्यादा नहीं।
ठीक है। और यहाँ पे आप देख ही सकते हैं। तो इस प्रकार से बच्चों आज का हमारा ये जो पेपर नंबर चार है ये आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। और इस वीडियो को अब हम यहीं पे एंड करते हैं, ठीक है। आई होप वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करो, ठीक है, ताकि आपकी वजह से वो भी अपनी तैयारी अच्छे से कर सकें। और देखो बच्चों, अगर आप इस वीडियो को एक लाइक करोगे तो हमारा और मोटिवेशन बढ़ेगा ऐसी वीडियोज़ को बनाने के लिए। और एक तो बात यह है कि आप जब आप लाइक करते हो तो यूट्यूब को ये लगता है कि ये वीडियो बहुत, मतलब ये वीडियो जो है लोगों के द्वारा पसंद की जा रही है, तो इसे और लोगों को दिखानी चाहिए। तो आपका एक लाइक बहुत से बच्चों तक इस वीडियो को पहुंचा सकता है। तो आपके एक लाइक की इंपॉर्टेंस क्या है आज आपको पता चली होगी। तो इसको शेयर करो, लाइक करो ज़्यादा से ज़्यादा। मिलते हैं अगली वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद, ऑल द बेस्ट एडवांस में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।